नमस्कार किसान भाइयों, मैं Ram Babu Singh अपने राम फार्मिंग चैनल में प्रेम पूर्वक स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, tulip दुनिया के सबसे लोकप्रिय फूलों में से एक है। किसान भाइयों, tulip उगाने में सबसे आसान बल्बों में से एक है। बसंत में खिलने वाले ये बल्ब डैफोडिल्स और जलकुंभी की तरह पतझड़ में उगाए जाते हैं। अधिकांश एक या दो साल तक अच्छे से खिलते हैं, इसलिए आप संभवतः दो साल बाद बल्बों को खोदकर नए लगाना चाहेंगे। हालांकि कुछ tulip बारहमासी होते हैं और कई वर्षों तक अच्छा प्रदर्शन करते हैं। अधिकांश प्रकार कीट और रोग प्रतिरोधी होता है। किसान भाइयों, tulip पूर्णतया सूरज में पनपते हैं। यदि बल्बों को पहले ठीक से लगाया जाए तो वे सबसे लंबे समय तक चलते हैं। यदि आवश्यक हो तो एक फुट की गहराई तक मिट्टी की जुताई करें और उनमें कुछ खाद डालें। अच्छी जल निकासी आवश्यक होता है। बल्बों को नुकीले सिरे से लगभग चार से छः इंच गहराई पर सेट करें। हालांकि tulip लगाने की सटीक गहराई बल्ब के आकार पर निर्भर करेगी। रोपण के बाद जड़ वृद्धि को प्रोत्साहित करने के लिए पानी जरूर डालें। किसान भाइयों, tulip को केवल सूखे जैसी अवधि के दौरान ही पानी देने की आवश्यकता होती है। उन्हें प्रति वर्ष दो बार निषेचित किया जाना चाहिए। बसंत ऋतु में जब नई पत्तियां उभरे तो पैकेज के निर्देशों के अनुसार बल्ब उर्वरक या बोन मील के साथ खाद डालें। पतझड़ में फिर से खाद डालें। किसान भाइयों, tulip की सैकड़ों किस्में हैं। आप किसे चुनते हैं यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आप कहाँ रहते हैं और आप कहाँ रोपण कर रहे हैं। किसान भाइयों, tulip की कई किस्में हैं जैसे कॉफमैनियाना, फॉस्टरियाना, सिंगल अर्ली। किसान भाइयों, कुछ मध्यम मौसम tulip किस्में हैं जैसे ट्रायम्फ, डार्विन हाइब्रिड्स, झालरदार, डबल लेट, लिली फूल, तोता इत्यादि। किसान भाइयों, tulip के फूल जितने खूबसूरत होते हैं उतने ही महंगे दामों पर बाजार में बिकते हैं। किसान भाइयों, इसकी खेती जम्मू कश्मीर से लेकर के उत्तराखंड और पूरे भारत के राज्यों में अब किसान भाई कर रहे हैं। आप भी इस फूल की खेती करके काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अन्य किसानों तक शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। धन्यवाद।